आप लोगों को ईद के लिए मना किया जा रहा है कि ईद की शॉपिंग ना करें और इद के कपड़े खरीदने के लिए या इद की शॉपिंग के लिए घर से बहां ना जाएं और ते बहने बाईजी बहने चितने मीं हैं कोई भी शॉपिंग के लिए ना जाएं ये वीडियो ने बखिए गाना को करे लिए लोग बहूं निकों वालों को यहांस, पर से ही तक नजर नहीं आहुत हुग तसलिया आप को यह न्यूज सुन कर अब आप 24 घंटे। टीवी पर चलाया जाओगे नेूज पर चलाया जाओगे। मुसल्मानों ने ईत की शॉपिंग के लिए लॉक्टाउन की जज्जिया उड़ाके रख रही है यानि कोई भी आपस में दूरी यानि के नहीं दिकीन में और यह सब आपस में मिलोगे थे और आपस में चले थे कोई भी इन्हों ने नियम का पालन नहीं किया तो आपको सौ बार समझाया गया मैसिज के द्वारा मजड़ितों में इलान हो रहा है आपको आपके घर में जितने भी भाई बेन हो उन सबको पता है कि एत की शॉपिंग के लिए बाहर नहीं जाना है फिर भी आप लोग नहीं मान रहे हो और ये नियूद मैंने अभी आपको दिखाई अभी और दिखाऊंगा इसका थोड़ा सा हिस्सा और दिखाऊंगा आपको तो आपको और दादा खून खोलेगा कि जब हम मना कर रहे हैं आप लोगों को ये ही बात चलेगी कि ईद की शॉपिंग के लिए मुसलमानों ने लॉक्टउन के उड़ाई ज़्जियां अइद की शॉपिंग करने के वक्त मुसलमानों कोरोना वाईरस को फैला दिया तो मेरे भाईओं बहनों क्यों ऐसा कर रहे हो कि हम खुद हम ये खुद कर रहे हैं ना हमारी गलती है इनको हमने मौका दिया है इतनी दिन से ये शान थे बड़े आराम से चला था इनका लेकिन अब आपने ये मौका दे दिया अब ये जगा जगा अपने कैमरे लेकर गोमना चालू कर दिया होगा इन्होंने कि आप देखो काउंसा मुस्लमान कौन सी दुकान पर क्या खरीद रहा है और किस तरीके से खरीद रहा है उसको कैमरे में कैद करेंगे कैमरे में कैद करने के बार आपको मुझे सबको पुरी कौम को बदनाम किया जाएगा चैनल बेपैट के क क्यों निकले और इन्होंने लोक्टोन की जज्जियां उड़ा दी एक बार वीडियो और देख लीजिए आपको खुद पता चल जाएगा लिए देखिएगा इस वीडियो देखकर और मेरा खून खौल ला है तो आप एक बार फिर से देख लीजिएगा कल रात करीब आठ बजे यहाँ पर लोगों की भीड इखटा हुई मुंबई के शिवाजी नगर के बाजार में एक एक लोग यहाँ पर इखटे हो गए दरसल इत की खरीदारी करने के लिए यह लोग बाहर निकले और यहाँ पर सोशल डिस्टेंसिंग कहीं से कहीं तक नजर आया यह जो आप तस्वीर देख रहे हैं कर रात आठ बजे की है बाजार सजे हुए हैं इत की खरीदारी करने के लिए लोग मिकल पड़े सोशल डिस्टेंसिंग की कैसे धज्जिया उड़ाई गाई यह तस्वीर आपके सामने हैं लेकिन आप जरा देखिए यहाँ पर शा शापिंग नहीं करोगे तो क्या तुम मर जाओगे जेव बता दो मुझे तुमारे पास अल्ला का दिया ओवा सब कुछ है तुम्हारे पास कपड़े भी रखें खाने पीने का सामान बीए सब कुछ है तो तुम इस बार अकर इतकी शॉपंग नहीं करोगे तो कुछ हो कोम की तो तुम कोम की अगर इज़त करते हो अगर कोई मुस्लमानों की इज़त करते हो यानि कि अपने इसलाम को बचाना चाहते हो तो यह की शॉपिंग इस बार मत करो इस बार मत करो इस बार मत करो यह कोरोना वाइरस है यह खतम हो जाए इसके बाद कितनी भी शॉपिंग कर श्कुलिट कुछ नहीं अभी और आने वाली बीड़ी है कि मुस्लमानों ने कुरोना पूरे देश में फैला दिया, लॉक्टोन की धज्जियां उड़ा दिया, अब इनको यहां नहीं दिखेगा, जब यह शराब की दुकानों पे लैन लगी थी, इस तरीके की तो इन्होंने एक बार भी अबास नहीं उठाई थी, एक बार भी अबास नहीं उठाई थी पूरे लॉक्टोन का नियम का पालन करेंगे, जो पनियानी के नियम है, उसका हम पालन करेंगे ताकि हम यह कुरोना वाइरस से भी बचे रहें और हमारे उपर जो बदनामी का धबा लगने वाला ओधबे से भी हम बचे रहें, तो आपको मैंने समझा दिया है, तो इस अई वीडियो के साथ जब तक के लिए लिए लाँ आपज़